बच्चों, सुप्रभात जो है, हमने जो पिछले वीडियो में आपको जो सियारामशरण गुप्त की कविता एक फूल की चाह, उसका जो है आधा भाग जो है आपको व्याख्या में बताया था। शेष आधा भाग इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं। तो बच्चों देखिए उसके आगे का हिस्सा। मेरे दीप फूल लेकर वे अम्बा को अर्पित करके दिया पुजारी ने प्रसाद जब आगे को अंजलि भर के भूल गया उसका लेना झट परम लाभ सा पाकर मैं सोचा बेटी को माँ के ये पुण्य पुष्प दूँ जाकर मैं। अम्बा माँ भगवती अर्पित करना, भेंट करना, समर्पित कर देना, अंजलि दोनों हाथों का मिला हुआ रूप, हथेलियाँ, झट तुरंत पुण्य पुष्प, पवित्र फूल। कवि कहते हैं कि सुखिया का पिता जो है दीप और फूल लेकर के माँ भगवती के मंदिर में पहुँचा, वहाँ दीपक जलाया और फूल भेंट किया। पुजारी ने दीपक व फूल माँ को भेंट में चढ़ा दिया, पूजा अर्चना की और उसने फूल दिया। जैसे ही अंजलि भर करके दोनों हाथ जोड़ करके वह प्रसाद लेने लगा तो उस प्रसाद को लेना भूल गया। उस फूल को अपनी बीमार बेटी के लिए परमात्मा की कृपा सोच समझ करके और यह सोच करके कि जल्दी से जाकर बेटी को इस पावन फूल को दे दूँ ताकि माँ भगवती की कृपा से वह स्वस्थ स्वास्थ्य लाभ प्राप्त कर सके। ऐसा जो है विचार करता रहा है। तभी जो है क्या है आगे पंक्तियों में देखिए, सिंह पौर तक भी आंगन से नहीं पहुंचने मैं पाया, सहसा यह सुन पड़ा कि कैसे यह अछूत भीतर आया, पकड़ो देखो भाग न जावे बना धूर्त है यह है कैसा, स्वच्छ सा, साफ स्वच्छ परिधान किए भले मानुषों के जैसा, पापी ने मंदिर में घुसकर किया अनर्थ बड़ा भारी, कलुषित कर दी है मंदिर की चिरकालिक शुचिता सारी। सिंहपौर मंदिर का मुख्य द्वार, सिंहपौर इसलिए कहा जाता है कि मुख्य द्वार पर जो है सिंह की मूर्तियां स्थापित होती हैं। सहसा एकदम अचानक, अछूत जिसे छुआ ना जा सके, धूर्त छली बेईमान व्यक्ति, परिधान कपड़े, मानुषों मनुष्य, अनर्थ पाप कलुषित अपवित्र, चिरकालिक लंबे समय से, शुचिता पवित्रता। कवि कहता है कि अभी सुखिया का पिता फूल लेकर के अपने हाथों में मंदिर के मुख्य द्वार तक जो है नहीं पहुंचा था, प्रवेश द्वार तक नहीं पहुंचा था, उसे सहसा अचानक यह सुनाई दिया कि यह अछूत व्यक्ति मंदिर में कैसे आ गया है, इसे जल्दी से पकड़ लो, यह भागने ना पाए, क्योंकि यह जो है बेईमानी करके इस मंदिर के अंदर आया है। इसने साफ सुथरे वस्त्र धारण किए हैं, कपड़े पहने हैं, यह जो है अच्छे मनुष्यों जैसा, भले मनुष्यों जैसा दिखाई देता है। इस पापी ने मंदिर के भीतर आकर के बहुत बड़ा पाप किया है, क्योंकि इस मंदिर में लंबे समय से बनाई गई पवित्रता को इसने इसको जो है अपवित्र कर दिया है। इसके आने से मंदिर की पवित्रता नष्ट हो गई है, ऐसा लोगों ने जो है कहा। और इसके बाद जो है अगला पद देखिए, ए क्या मेरा कलुष बड़ा है, देवी की गरिमा से भी किसी बात में हूँ मैं आगे, माता की महिमा के भी। माँ के भक्त हुए तुम कैसे करके यह विचार खोटा, माँ के सम्मुख ही माँ का तुम गौरव करते हो छोटा। कुछ न सुना भक्तों ने झट से मुझे को मुझे घेर कर पकड़ लिया, मार मार कर मुक्के घूसे धम से नीचे गिरा दिया। गरिमा, गौरव, महानता, कलुष, पाप, महिमा, महानता, खोटा, नकली, गलत, सम्मुख, सामने, गौरव, महत्व। यहाँ पे जो है कवि कह रहा है कि जब मंदिर में गए सुखिया को पिता के, वहाँ के जो भक्त गण थे, भक्त लोग थे, अछूत कह करके उसे पकड़ लिया। तब सुखिया ने के पिता ने उन भक्त लोगों से कहा कि क्या अछूत होना माता की महानता से, माता की गरिमा से भी बड़ा है? अर्थात वह माँ जो पतित पावनों का उद्धार करती है, वह कैसे उद्धार करेगी? छूत अछूत के विचार को जो तुम मन में रखते हो, तुम माँ के सच्चे भक्त नहीं हो। तुम माता के सामने छूत अछूत की भेदभाव की बात करके माँ की महिमा को कम कर रहे हो, माँ के बड़प्पन को कम कर रहे हो। माता तो सारी दुनिया के सारी संसार की माँ हैं, उनके लिए ऊंचा नीचा, छूत अछूत, बड़ा छोटा किसी प्रकार का भेदभाव नहीं है। मेरे हाथों से प्रसाद भी बिखर गया, हा सबका सब, हाय अभागी बेटी तुझ तक कैसे पहुंच सके। यह अब न्यायालय ले गए मुझे वो सात दिवस का दंड विधान मुझको दिया हुआ था, मुझसे देवी का अपमान, महान अपमान। कवि कह रहा है कि सुखिया के पिता को भक्तों ने चारों तरफ से घेर लिया, घेर करके पकड़ लिया, किसी ने उसकी कोई बात नहीं सुनी और लात घूंसों मुक्कों से मार मार करके उसे नीचे धरती पर गिरा दिया। सुखिया के पिता के हाथों में जो माँ का प्रसाद का फूल मिला था वह सारा बिखर गया और वह मन ही मन अफसोस करने लगा कि मैं कितना दुर्भाग्यशाली हूँ कि अपनी बेटी के लिए जो है उसकी चाह जो एक फूल की थी उसको भी मैं नहीं दे सका, और अब यह माँ के फूल जो है देवी माँ के प्रसाद का फूल उस सुखिया तक कैसे पहुँचे, ऐसा ही वह मन में विचार कर रहा था। आगे देखिए बच्चों, मैंने स्वीकृत किया दंड, वह शीश झुकाकर चुप ही रहे। उस असीम अभियोग दोष का क्या उत्तर देता क्या कहे। सात रोज ही रहा जेल में या कि वहां सदियां बीती, अविश्रांत वर्षा करके भी आंखें तनिक नहीं रीती।
दंड विधान जो सजा की व्यवस्था थी, अभियोग, आरोप, दोष, गलती, सदियाँ, सैकड़ों वर्ष, अविश्रांत बिना विश्राम किए हुए रीति खाली। कवि कहता है कि मंदिर के सभी भक्तजनों ने सुखिया के पिता को पकड़ करके जो है न्यायालय ले गए। न्यायालय में जो है उस दोष के कारण जो माँ की पवित्रता को उसने जो है भंग किया था, सात दिनों तक का जो है जेल की सज़ा दी गई, क्योंकि उसने देवी माँ की पवित्रता को भंग करने का, अपवित्र करने का अपमान हुआ था। सुखिया के पिता ने बिना कुछ जो है कहे सुने उस आरोप को स्वीकार कर लिया और जो है वह किसी से कुछ भी नहीं कह सका और इस बात का, इस आरोप का वह कोई उत्तर नहीं दे सका, क्योंकि वह जो है अछूत था। वह सात दिनों तक जेल में रहा, लेकिन ये सात दिन उसे सैकड़ों वर्ष के समान लगे, क्योंकि इसकी बेटी की इच्छा पूरी नहीं हो सकी थी। हरदम उसके आंखों से आंसुओं की धारा बहती रहती थी और उसके आंखों की आंसू जो है भी भी कम नहीं हुए। दंड भोग कर जब मैं छूटा, पैर न उठते थे घर को, पीछे ठेल रहा था कोई भय जर्जर तो बंजर को, पहले किसी लेने मुझको नहीं दौड़कर वह आई, उलझी हुई खेल में ही हाँ अब की न, अब की दीन दिखाई वह। दंड सजा ढेल धकेलना भय जर्जर डर से पीड़ित तनु पंजर कंकाल, पंजर मीन्स होता है कंकाल। सजा भुगतने के बाद सुखिया का पिता जो है जेल से मुक्त हुआ और वह अपने घर की ओर बढ़ा, लेकिन उसके कदम जो थे वह जो है आगे की ओर नहीं बढ़ रहे थे। वो उसके पैर ऐसा लग रहा था जैसे उसे पीछे की ओर खींच रहे हों। ऐसी सारी स्थिति होने के बाद भी जो है वह आगे बढ़ता तो ऐसा लगता है कि जैसे वह भय से बहुत ज़्यादा पीड़ित है। उसका शरीर जो है बहुत कमज़ोर कंकाल की तरीके अर्थात हड्डियों का ढांचा ही केवल दिखाई दे रहा था। जब वह घर के पास पहुंचा तो उसको लेने उस सुखिया जो है नहीं आई। उसे जो है ऐसा लगा कि वह खेलने में व्यस्त होगी, उसे दिखाई नहीं दे रही है। उसे देखने मरघट को ही गया दौड़ता हुआ। वहाँ मेरे परिचित बंधु प्रथम ही फूंक चुके थे, जहाँ उसे जहाँ बुझी पड़ी थी चिता वहाँ पर छाती धधक उठी मेरी। हाय फूल सी कोमल बच्ची हुई राख की थी ढेरी। अंतिम बार गोद में बेटी तुझको ले न सका मैं हाँ, एक फूल माँ का प्रसाद भी तुझको दे न सका मैं हाँ। मरघट शमशान घाट परिचित जान पहचान के बंधु भाई रिश्ते भाई और रिश्तेदार प्रथम पहले ही फूंकना, आग में जला देना, धधकना, जलना आग के अर्थ में यहाँ प्रयुक्त किया गया है। जब सुखिया का पिता घर पहुंचा तो उसे पता चला कि उसकी बेटी को की मृत्यु हो चुकी है और मृत्यु के बाद उसके घर वाले सगे संबंधी भाई बंधु जो है उसे वहाँ शमशान घाट में जला आए हैं। वह जो अपनी बेटी को देखने के लिए शमशान घाट पहुँचा, लेकिन जब सखिया का पिता जो है शमशान घाट पहुँचा तो वहाँ उसकी चिता पूरी तरह से बुझ चुकी थी, जिसे देख करके उसका हृदय जो है दहल उठा। अफसोस उसकी फूल के समान कोमल बेटी वहाँ जो है राख की ढेर बन चुकी थी। अंतिम समय में वह अपनी बेटी को गोदी में नहीं ले सका। यह पीड़ा उसके मन में हमें बनी हुई थी। उसे अंतिम समय देवी माँ के प्रसाद का एक फूल भी ला करके वह नहीं दे सका। वह उसकी अंतिम इच्छा पूरी नहीं कर सका। बच्चों, जो है यह कविता हमें बड़ी ही मार्मिक कविता लगती है और छुआछूत का विरोध करने के लिए उसके लिए इसका प्रयोग जो है कवि ने उस समय की जो छुआछूत की व्यवस्था थी उसको बहुत ही मार्मिक शब्दों में यहाँ पर जो है हमें दिखलाया है। बच्चों, अब जो है हम इस कविता का सारांश थोड़ा सा देखते हैं कि यह कविता एक तरीके से कथा प्रधान कविता है। इसमें एक कथा जो है आपको कविता के माध्यम से बताई गई है और यह जो है छुआछूत की समस्या पर आधारित है। एक अछूत कन्या सुखिया जो है महामारी के चपेट में आ गई है। बीमार सुखिया यह इच्छा व्यक्त करती है कि उसका पिता मंदिर में देवी माँ को अर्पित किया हुआ, चढ़ाया हुआ एक फूल उसे ला करके दे दे। सुखिया का शरीर दिनों दिन कमजोर होता जा रहा था, वह ठीक से बोल नहीं पा रही थी, पर प्रसाद का फूल पाने की इच्छा वह व्यक्त करती रही। पिता को ज्ञात था कि वह मंदिर में प्रवेश नहीं करता, फिर भी उसने जो है हिम्मत करके वह मंदिर में पहुँचा। उसने पूजा अर्चना की, देवी माँ को प्रसन्न होकर के उसने फूल जो है अर्पित किया। जैसे ही वह फूल और प्रसाद लेकर के मंदिर के मुख्य द्वार तक पहुँचने ही वाला था, लोगों ने उसे पहचान लिया, अछूत जान करके उसे पकड़ लिया और मंदिर में जो है उसे पकड़ करके मारा पीटा। उसके हाथों का जो प्रसाद था वह सारा का सारा गिर गया। इसके बाद जो है सभी जो भक्त लोग मंदिर के अंदर थे वह उसे जो है लेकर के न्यायालय गए। न्यायालय में जो है उसे सात दिनों की सज़ा हुई। सात दिनों की सज़ा को भुगतने के बाद जब वह घर पहुँचा तब तक उसकी बेटी की मृत्यु अर्थात सुखिया की मृत्यु हो चुकी थी। और जब घर पहुँचने पर यह बात उसे मालूम हुई तो वह सुखिया को देखने के लिए शमशान घाट पहुँचा, जहाँ उसकी बेटी की चिता जलाई जा चुकी थी। वह अपनी बेटी की अंतिम इच्छा पूरी नहीं कर सका। कवि ने जो है इस बात को सब बहुत ही अच्छे तरीके से जो है कविता के माध्यम से इस बात को व्यक्त किया है।
बच्चों, एक प्रश्न जो है इसमें अक्सर और पूछा जाता है, वह है जो है, अंतिम बार गोद में बेटी तुझको ले न सका मैं हा, एक फूल माँ का प्रसाद भी तुझको दे न सका मैं हा।
एक पिता के दुख को।
इस पंक्ति का हमेशा आशय पूछा जाता तो बच्चों, इस पंक्ति का आशय यह है कि सुखिया का पिता अपनी मृत पुत्री की चिता में खड़े होकर के, चिता के पास खड़े होकर के काफ़ी दुखी है, काफ़ी जो है व्यथित है और संबोधित करते हुए वहाँ पे खड़े होकर के कह रहा है कि हे बेटी, मैं तुझे अंतिम समय एक भी बार अपनी गोद में नहीं ले सका और तेरी अंतिम इच्छा को भी मैं पूरी नहीं कर सका। यही जो है मेरा सबसे बड़ा दुर्भाग्य है और ऐसी ही बात जो है सुखिया का पिता वहाँ पर कहता है। कवि ने यहाँ पर जो है खड़ी बोली का बहुत वो जो है अच्छे तरीके से प्रयोग किया है और वात्सल्यपूर्ण ढंग से एक पिता के दुख को व्यक्त करते हुए उसका वास्तविक चित्रण खींचा है। भाषा जो है बहुत ही सरल है, सरस है, मर्म स्पर्शी है, अर्थात हृदय को छू लेने वाली है। तत्सम शब्दों का प्रयोग बहुत ही उचित ढंग से कवि ने किया है और इन सबको मिला करके एक सजीव चित्रण जो है हमारे सम्मुख कवि ने पेश किया है। और इस कविता में जो है उस लेख कवि ने एक पिता की वेदना को जो है बहुत ही अच्छे तरीके से व्यक्त किया है और वह वेदना जो है जो सुखिया का पिता झेल रहा है, महसूस कर रहा है, उसे कवि ने यहाँ पर जो है हमें दिखलाया है, बताया है। और बच्चों, यह जो है सियाराम शरण की एक लंबी कविताओं में से है। यह कविता का केवल कुछ अंश है। यदि हम पूरी कविता पढ़ें तो इसके और भी गहराई और और भी मर्मस्पर्शी स्थानों को जो है जान सकते हैं। इस बच्चों, इसी के साथ जो है ये पाठ आपका समाप्त हुआ। धन्यवाद।